प्रश्न तीन, सरल कीजिए और उत्तर मानक रूप में दीजिए। प्रश्न तीन का तीसरा भी हल करेंगे, जो कि है दो दशमलव नौ सात आठ गुना दस का घात माइनस बारह जोड़ एक दशमलव शून्य सात गुना दस का घात माइनस नौ। तो दो दशमलव नौ सात आठ गुना दस का घात माइनस बारह जोड़ एक दशमलव शून्य सात गुना दस का घात माइनस नौ। तो यहाँ पे देखिए दस का घात माइनस बारह है, यहाँ पे क्या है दस का घात माइनस नौ है, तो कौन बड़ा है, तो दस का घात माइनस नौ बड़ा है, तो माइनस बारह से माइनस नौ बड़ा है, ठीक है। कौन बड़ा है, माइनस बारह से बड़ा होता है माइनस नौ, यानी तो जो छोटा है उसको बड़ा करेंगे, बड़ा को छोटा नहीं करेंगे, ठीक है। यानी माइनस बारह को माइनस नौ बनाएंगे, तो दस का घात माइनस बारह है तो इसको हम बना देंगे दस का घात माइनस नौ, तभी हल होगा। दोनों को बराबर करेंगे तो जो बड़ा है उसी के इतना छोटा को भी कर देना है, यानी दस का घात माइनस नौ है यहाँ पे, तो इसको भी दस का घात माइनस नौ कर देंगे, तो हो जाएगा दो दशमलव नौ सात आठ गुना दस का घात माइनस बारह, दस का घात माइनस बारह गुना दस का घात तीन बटा दस का घात तीन। तो देखिए दस का घात माइनस बारह को दस का घात माइनस नौ बनाने के लिए क्या करना होगा, दस का घात तीन से इसको गुना करेंगे तो माइनस बारह और तीन को जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा माइनस नौ, ठीक है। इसीलिए दस का घात माइनस बारह को दस का घात तीन से गुना करेंगे तो हो जाएगा दस का घात माइनस नौ, यानी इसके बराबर करना है हमें, ठीक है, क्योंकि ये ज़्यादा है ये कम है, माइनस बारह कम है, माइनस नौ क्या होता है ज़्यादा, इससे ज़्यादा है तो इसके इसके इतना बराबर इसको करना है। तो दस का घात माइनस बारह को दस का घात तीन से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा दस का घात माइनस नौ, क्योंकि माइनस बारह और तीन को जोड़ेंगे तो माइनस नौ आएगा, क्योंकि गुना कर रहे हैं। तो जब गुना किए हैं दस का घात तीन से, तो दस का घात तीन से भाग भी देना होगा तभी बराबर होगा, ठीक है। तो जितना से गुना करते हैं उतना ही से भाग भी देते हैं। जोड़, अब इसको लिख लेंगे एक दशमलव शून्य सात गुना दस का घात माइनस नौ, इस तरह लिख लेंगे।
अब देखिए दस का घात माइनस बारह और दस का घात तीन, ये दोनों गुना हो जाएगा। अब ये बच गया, बटा में है तो दस का घात तीन से इसको भाग दे देंगे, क्योंकि हम बटा में है तो इस इससे इसको भाग देना होगा। तो दस का घात तीन मतलब क्या हुआ, एक हज़ार। दस का घात तीन मतलब हो गया एक हज़ार। तो दस का घात तीन से इसको भाग देंगे, यानी एक हज़ार से इसको भाग देंगे तो दस का घात तीन हो गया एक हज़ार। दस का घात तीन क्या हो गया, एक हज़ार, यानी एक हज़ार से इसको भाग देंगे तो कितना हो जाएगा। देखिए दस का घात तीन है, घात कितना है, तीन है, यानी दशमलव जो है तीन अंक बाईं ओर खिसकेगा। किधर खिसकेगा, बाईं ओर, भाग देंगे तो तो हो जाएगा शून्य दशमलव शून्य शून्य दो नौ सात आठ। देखिए दशमलव कहाँ पे खिसक गया, तीन अंक बाईं ओर, यानी दो के पहले दो शून्य और दे देंगे फिर दशमलव देंगे। तो दो दशमलव नौ सात आठ को दस का घात तीन से भाग देने पे क्या आ गया, शून्य दशमलव शून्य शून्य दो नौ सात आठ। ठीक है, अब तो दस का घात तीन से इसको भाग देने पे, यानी एक हज़ार से दो दशमलव नौ सात आठ को भाग देंगे तो आ जाएगा शून्य दशमलव शून्य शून्य दो नौ सात आठ, यानी दशमलव बाईं ओर तीन अंक घिसक जाएगा। तो दो के बाद था दशमलव, तो कहाँ पे आ गया, देखिए तीन अंक पहले। अब गुना करेंगे तो दस का घात माइनस बारह और दस का घात तीन क्या हो जाएगा, दस का घात माइनस नौ। ये कैसे होगा, तो देखिए गुना में क्या होता है, घात को जोड़ लेते हैं, तो माइनस बारह और तीन को जोड़ेंगे तो माइनस बारह जोड़ तीन कितना होगा, माइनस नौ। ठीक है, माइनस बारह और तीन को जोड़ेंगे तो क्या होगा, माइनस नौ, क्योंकि बारह माइनस में है और तीन प्लस में, घात को जोड़ना है, गुना में है तो घात क्या होता है, जुड़ जाता है। तो माइनस बारह और तीन हो जाएगा माइनस नौ, माइनस बारह और तीन को जोड़ेंगे तो हो जाएगा माइनस नौ जोड़। अब इसको लिख लेंगे एक दशमलव शून्य सात गुना दस का घात माइनस नौ, तो एक दशमलव शून्य सात गुना दस का घात माइनस नौ, इस तरह लिख लेंगे। अब देखिए यहाँ भी दस का घात माइनस नौ हो गया और यहाँ भी दस का घात माइनस नौ है, तो इसको कॉमन ले लेंगे तो हो जाएगा शून्य दशमलव शून्य शून्य दो नौ सात आठ जोड़ एक दशमलव शून्य सात गुना दस का घात माइनस नौ। तो क्या किए हैं यहाँ पे, दस का घात माइनस नौ को कॉमन ले लिए हैं, क्योंकि दस का घात माइनस नौ इसके साथ भी गुना हो रहा है और इसके साथ भी देखिए गुना हो रहा है, दस का घात माइनस नौ। तो इसको कॉमन ले लिए तो कोष्टक के अंदर क्या बच जाएगा, शून्य दशमलव शून्य शून्य दो नौ सात आठ जोड़ एक दशमलव शून्य सात। अब इसको जोड़ेंगे तो शून्य दशमलव शून्य शून्य दो नौ सात आठ और इसको जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, तो देखिए शून्य दशमलव शून्य शून्य दो नौ सात आठ और एक दशमलव शून्य सात को जोड़ देंगे तो आठ सात नौ दो सात शून्य और एक एक, यानी इसको जोड़ेंगे तो हो गया एक दशमलव शून्य सात दो नौ सात आठ, एक दशमलव शून्य सात दो नौ सात आठ। तो इसको लिख लेते हैं अब यहाँ पे एक दशमलव शून्य सात दो नौ, ये शून्य सात दो नौ सात आठ, दो नौ सात आठ गुना, अब इसको लिख लेते हैं दस का घात माइनस नौ। तो इसका मानक रूप में इसका उत्तर हो गया एक दशमलव शून्य सात दो नौ सात आठ गुना दस का घात माइनस नौ, इसका उत्तर होगा। तो ये और इसको जोड़ने पे कितना आ गया, देखिए एक दशमलव शून्य सात दो नौ सात आठ, ये दोनों को जोड़ने पे, और गुना में क्या है दस का घात माइनस नौ, तो इसको भी लिख लेंगे। तो इसका मानक रूप यानी इसका उत्तर आ चुका है। तो इस तरह से हम इसको हल करेंगे। चौथा, चौथा में है आठ दशमलव सात आठ चार, सात आठ चार गुना दस का घात माइनस ग्यारह, आठ दशमलव सात आठ चार गुना दस का घात माइनस ग्यारह माइनस नौ दशमलव दो गुना दस का घात माइनस तेरह।
तो प्रश्न क्या है, आठ दशमलव सात आठ चार गुना दस का घात माइनस ग्यारह माइनस नौ दशमलव दो गुना दस का घात माइनस तेरह। अब यहाँ पे दस का घात कितना है, माइनस ग्यारह, और यहाँ पे दस का घात माइनस तेरह है, तो कौन बड़ा हुआ, देखिए माइनस ग्यारह बड़ा होगा माइनस तेरह से, ठीक है। तो दस का घात माइनस ग्यारह बड़ा है दस का घात माइनस तेरह से, तो क्या करेंगे यहाँ पे, तो इसको भी हम, तो जो छोटा है उसको बड़ा बनाएंगे, यानी दस का घात माइनस तेरह को दस का घात माइनस ग्यारह पहले हम बनाएंगे, तभी दोनों जगह बराबर होगा, उसके बाद ही हम इसको हल कर सकते हैं। तो लिख लेंगे आठ दशमलव सात आठ चार, आठ दशमलव सात आठ चार गुना दस का घात माइनस ग्यारह, इसको हम इसी तरह लिख लेंगे, माइनस नौ दशमलव दो गुना दस का घात माइनस तेरह गुना। अब देखिए हमको माइनस तेरह को क्या करना है, माइनस ग्यारह बनाना है, तो दस का घात दो से गुना कर देंगे। देखिए दस का घात माइनस तेरह को दस का घात दो से गुना कर देंगे तो हो जाएगा दस का घात माइनस ग्यारह। क्यों होगा, क्योंकि गुना में घात को, घात क्या करते हैं, घात को जोड़ देते हैं, तो गुना में क्या होता है, घात जुड़ जाता है, क्योंकि यहाँ भी दस है यहाँ भी दस है, तो माइनस तेरह और दो क्या हो जाएगा, माइनस ग्यारह, माइनस तेरह और दो को जोड़ेंगे तो माइनस ग्यारह हो जाएगा। तो दस का घात माइनस तेरह को दस का घात माइनस ग्यारह करने के लिए दस का घात दो से गुना करेंगे, तो जब गुना किए हैं तो भाग भी करना होगा, तो हम इसको दस का घात दो से भाग देंगे, क्योंकि गुना किए हैं तो भाग भी देना होगा तभी बराबर होगा, ठीक है। अपने मन से जब गुना किए हैं तो उतना ही से भाग देना होगा, तभी देखिए दोनों खत्म हो जाएगा, इतना ही बचेगा फिर से। तो अब हम लिख लेंगे आठ दशमलव सात आठ चार, आठ दशमलव सात आठ चार गुना दस का घात माइनस ग्यारह, इसको इसी तरह लिख लेंगे। अब यहाँ पे माइनस, अब यहाँ पे दस का घात दो तो इसके साथ गुना हो जाएगा, देखिए दस का घात माइनस तेरह, दस का घात दो के साथ तो गुना हो जाएगा, लेकिन ये तो बच गया बटा में, यानी भागा में है, बटा में है तो क्या हुआ, भागा में, तो ये इससे हम इसको भाग दे देंगे, यानी दस का घात दो से नौ दशमलव दो को भाग दे देंगे, तो दस का घात दो मतलब क्या हो गया, दस का वर्ग यानी सौ, तो सौ से नौ दशमलव दो को भाग देंगे तो क्या हो जाएगा, दशमलव जो है दो अंक बाईं ओर खिसक जाएगा, क्योंकि दस का घात दो है, कितना घात है, दो है, यानी दशमलव दो अंक बाईं ओर खिसकेगा, तो हो जाएगा शून्य दशमलव शून्य नौ और दो, देखिए नौ के बाद था दशमलव, तो दशमलव दो अंक बाईं ओर खिसक गया, नौ के पहले शून्य देंगे उसके बाद दशमलव, तो शून्य दशमलव शून्य नौ दो इस तरह लिख लेंगे, क्योंकि इससे इसको भाग दिए हैं। अब दस का घात माइनस तेरह गुना दस का घात दो, तो यहाँ पे घात क्या होगा, जुट जाएगा, क्योंकि यहाँ भी दस है यहाँ भी दस है, तो माइनस तेरह और दो को जोड़ेंगे तो हो जाएगा दस का घात माइनस ग्यारह। तो माइनस ग्यारह कैसे हो गया, देखिए माइनस तेरह और दो को जोड़ेंगे तो माइनस तेरह जोड़ दो कितना होगा, माइनस ग्यारह, ठीक है। तो इस तरह हम लिख लेंगे यहाँ पे। अब दस का घात माइनस ग्यारह यहाँ भी है, दस का घात माइनस ग्यारह यहाँ भी है, तो इसको कॉमन ले लेंगे दस का घात माइनस ग्यारह को, तो आठ दशमलव सात आठ चार माइनस शून्य दशमलव शून्य नौ दो, ठीक है, ये दोनों को लिख लेंगे, इसको कोष्टक में कर लेंगे। अब लिख लेंगे गुना दस का घात माइनस ग्यारह, तो दस का घात माइनस ग्यारह को कॉमन ले लिए हैं और कोष्टक के अंदर आठ दशमलव सात आठ चार माइनस शून्य दशमलव शून्य नौ दो इसको लिख लेंगे। अब आठ दशमलव सात आठ चार में से शून्य दशमलव शून्य नौ दो को घटाएंगे तो चार में से दो गया दो, देखिए चार में से दो गया दो, आठ में से नौ नहीं घटेगा तो इससे पैंचा चलेगा, तो अठारह में से नौ गया नौ, ये हो गया छः, छः में से शून्य गया छः, अब दशमलव देंगे, आठ में से शून्य गया आठ, यानी आठ दशमलव छः नौ दो गुना दस का घात माइनस ग्यारह, इसको लिख लेंगे। तो आठ दशमलव सात आठ चार में से शून्य दशमलव शून्य नौ दो को घटाएंगे तो आ जाएगा आठ दशमलव छः नौ दो, और इसको फिर लिख देंगे गुना दस का घात माइनस ग्यारह। तो इसका मानक रूप में इसका उत्तर हो गया आठ दशमलव छः नौ दो गुना दस का घात माइनस ग्यारह। तो इस तरह इस प्रश्न को हल करेंगे।